चलो देखो क्या कह रहा है work done on a particle of mass m by a force, force की value दे रखी यह बड़ा सी complicated सा है बढ़ ठीक है वो बहुत ही आसान simplify हो जागा tension लेने की बात नहीं है के constant है appropriate dimensions का particle कहां से कहां लेगे है a0 से 0 a along a circular path of radius a मतलब particle को मूव कर रहें कहां पर circle पर मूव कर रहें हम देखना द्यान से ठीक है बड़ा ही लल्लू सवाल बन जा रही है ऐसा हुआ एक मुनट एक मुनट अब circular path है ना यह circular path में यह जिसका center कहां पर origin है और यहां से कहां देखे एक कॉमा 0 initial और यह क्या है मेरा जीरो कॉमा ए तो ऐसे ऐसे लेके जा रहे हैं इसको ठीक है कोई फ़रेशा नहीं है चलो अब एक चीज़ तुम देखोगे इस circle के हर एक point का जो दूरी है मालो यह कोई point है यहां पर जिसके coordinates है x,y ठीक है इस point की दूरी origin से क्या हो जाएगी ए हो जाएगी क्या है यानि की x square प्लस y square कितना हो जाएगा बताओ a square a square हो जाएगा क्या यह तो distance formula में नहीं पड़े हो तो इतना time क्यों लेड़े हो बोले हो पड़े हो ना x-0 का whole square plus y-0 का whole square is equal to a square पड़े हो ना यानि कि यह जो फोर्स अब इस circle के हर एक point पे x square plus y square कितना हो गया a square तो यह जो force में यह जो नीचे वाला जो term दिख रहा तुमको दिख रहा है क्या नीचे वाला term क्या हो जागा a cube हो जागा क्या दोनों में हां तो फोर्स बड़ी simple आ गई मेरी अब देखो जो इतना complicated सा दिख रहा था वो क्या हो गया बहुत ही तो वर्कड़न चुकी वही integrate करना पड़ेगा चोटा सा वकड़न निकालके मानते हो जोटा सा वकड़न बोलो dw is equal to f dot dr dr यहां लिख रहा हूं मैं बोलो x dx plus y dy अब टूटल वर्क निकालना बड़ा यहासा नहीं इसको इंटेग्रेट कर दो प्रॉपर लिमिट के साथ एक्स की वैल्यू कहां से a से 0 यह बोलो ना y के 0 तो कट जाएगा वो 0 आजागा एक्स की वैल्यू ए से 0 और यह कॉमन है और y की वैल्यू कहां से कहां तक 0 से a 0 टू एक्स बिकम्स यह कट जाएगा दोनों कट जाएंगे आणसर बी जीरू समझ गए हाँ अलिया समझे के नहीं समझे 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 समझे